हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Study Team में। तो उन्नीसवें गेम्स का समापन हो चुका है चीन के हांगझोउ। हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Study Team में। तो उन्नीसवें Asian Games का समापन चीन के हांगझोउ शहर में हो चुका है और भारत ने रिकॉर्ड 100 से ज़्यादा मेडल जीतकर इतिहास रच दिया है। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Asian Games से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन परीक्षा में आ सकते हैं उनको हम आज इस क्लास में कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला के, पहला क्वेश्चन है कि उन्नीसवें एशियाई खेलों की पदक तालिका में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? तो उन्नीसवें एशियाई खेल की पदक तालिका में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? तो कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? तो वो है चीन। चीन क्या है, पदक तालिका में पहले स्थान पे रहा है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। चीन ने कुल कितने मेडल जीते? तो चीन ने कुल तीन सौ बयासी मेडल जीते हैं, और सॉरी तीन सौ तिरासी मेडल जीते हैं। चीन ने कुल तीन सौ तिरासी मेडल जीते हैं, जिनमें से दो सौ एक गोल्ड है, दो सौ एक गोल्ड है, एक सौ ग्यारह सिल्वर है और इकहत्तर यानी इकहत्तर ब्रॉन्ज मेडल है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कि Asian Games 2022 2023। तो फ्रेंड ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो Asian Games ये क्या है 2022 में होना था, लेकिन कोरोना की वजह से 2022 में ना हो पाया। तो ये कब हो रहा है? तो ये, अ, 2023 में इसको, इसका आयोजन किया गया है। तो आप इसको दो हज़ार Asian Games 2022 या 2023 भी बोल सकते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं। तो Asian Games 2022-2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो Asian Games 2022-23 का आयोजन कहाँ पे हुआ है? तो यह हुआ है चीन के हांगझोउ शहर में। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। चलिए कुछ डिटेल में जानते हैं। तो एशियाई खेल 2022-23 के बारे में जानते हैं। तो इसकी चौथा संस्करण था, तो ये 19वां संस्करण था। संस्करण की बात करें तो ये 19वां संस्करण था। इसका आयोजन 23 सितंबर से 8 अक्टूबर के बीच किया गया है। ठीक है, 23 सितंबर से 8 अक्टूबर के बीच इसका आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो चीन के हांगझोउ शहर में। ठीक है, उद्घाटन कहाँ हुआ? तो ओलंपिक स्पोर्ट्स सेंटर कहाँ पे? तो हांगझोउ चीन में। ठीक है, ओलंपिक स्पोर्ट्स सेंटर कहाँ पे हुआ? तो हांगझोउ चीन में इसका, आ, उद्घाटन किया गया। बात करते हैं इसके मोटो की, तो मोटो क्या है? तो heart to heart at the, at the future. ठीक है, heart to heart at future, ये क्या है? इसका मोटो है।
ऑफिशियल थीम सॉन्ग क्या है? With you and me. Official theme song की पूछे, ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ से तीन चार क्वेश्चन बन सकते हैं। अगर क्वेश्चन पूछ सकता है कि उन्नीसवें एशियन asian games का मोटो क्या है, तो मोटो है heart to heart at future, ये मोटो है। ऑफिशियल थीम सॉन्ग क्या है, तो with you and me official theme है। चीन ने तीन बार Asian games की मेजबानी की है। चीन ने कितने बार Asian games की मेजबानी की है? तीन बार। कब? तो 1990 में, 2010 में और 2023 में। इस साल क्या है कि चीन ने Asian games की मेजबानी की है। भारत की तरफ से शामिल इसमें कितने एथलीट थे? तो 655 भारत की तरफ से इसमें यानी Asian games में एथलीट शामिल हुए। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जानेंगे कि 19वें एशियाई खेलों का आधिकारिक शुभंकर क्या था। ठीक है, 19वें एशियाई खेलों का आधिकारिक शुभंकर क्या था, इसके बारे में जानते हैं। तो आधिकारिक शुभंकर क्या था इसमें 19वें एशियाई खेलों में? तो चेन चेन, ये भी अधिक, कांग कांग और लियान लिया लियन, ये सब क्या है? ये सब उन्नीसवें एशियाई खेल के आधिकारिक शुभंकर हैं। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ये देख सकते हैं, ये है, ये है चेन चेन, ये है कांग कांग और ये है लियान लियन। ये क्या है? ये रोबोट के नाम है। ये क्या है? ये 19वें एशियाई खेलों के आधिकारिक शुभंकर हैं। चलिए डिटेल में जानते हैं। तो 19वें एशियाई खेलों में तीन रोबोट शुभंकर मेरीज मेम सॉरी मेमोरीज ऑफ जियांग शामिल थे। ठीक है, 19वें राष्ट्रीय खेल में तीन रोबोट शुभंकर मेमोरीज ऑफ जियांग शामिल थे। तीन रोबोटों में कांग कांग, तीन रोबोटों में कांग कांग लियांगझू शहर के पुरातात्विक धरोहर को दर्शाता है, जबकि लियान लियन ये पश्चिमी झीलों का प्रतीक है। और तीसरा रोबोट जो चेन चेन है यह बीजिंग हांगझो ग्रैंड कैनाल को दर्शाता है। ठीक है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकता है, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे भारत 19वें एशियाई खेलों की पदक तालिका में किस स्थान पर रहा है? भारत 19वें एशियाई खेलों की पदक तालिका में किस स्थान पर रहा है? तो भारत किस स्थान पर रहा है और 19वें एशियाई खेलों की पदक तालिका में? तो भारत चौथे स्थान पर रहा है। ऑप्शन नंबर सी सही हुआ। देखिए पहले स्थान पे चाइना है। चाइना ने कितने तीन सौ तिरासी टोटल मेडल जीते हैं, जिसमें से 201 गोल्ड, 111 सिल्वर और 71 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। दूसरे नंबर की बात करें, अगर क्वेश्चन पूछे कि दूसरे नंबर पे 19वें एशियाई खेलों की पदक तालिका में दूसरे नंबर पे कौन सा देश रहा है, तो वो है जापान। जापान ने कुल 188 मेडल जीते हैं, जिनमें से बावन गोल्ड, सिक्सटी सेवन सिल्वर और 69 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। फिर तीसरे नंबर पे रिपब्लिक ऑफ कोरिया, ठीक है, तीसरे नंबर पे कौन है? तो रिपब्लिक ऑफ कोरिया है। इसने कुल 190 तो रिपब्लिक ऑफ कोरिया, इसने कितने 190 पदक जीते हैं, जिसमें से 42 गोल्ड, उनहत्तर सॉरी उनसठ सिल्वर मेडल और उन्यासी ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। चौथे नंबर पे कौन है? हमारा प्यारा इंडिया। इस भारत ने कितने? तो 88 गोल्ड, 38 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज मेडल के साथ कुल 107 मेडल जीते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे एशियाई खेल 2022-23 के उद्घाटन समारोह के दौरान भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन थे? ठीक है, एशियाई खेल जो उन्नीसवां एशियाई खेल हुआ है 2022-23 में, उसके उद्घाटन समारोह के दौरान भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन थे? तो भारतीय ध्वज के सॉरी भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन थे? तो हरमनप्रीत सिंह और लवलीना बोरगोहेन, ये क्या थे? ये जो भारतीय दल के एशियाई खेल में, एशियाई खेल के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक थे। तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ऑप्शन नंबर सी उपयुक्त तो दोनों सही होगा। यहाँ पे आप फोटो में देख सकते हैं ये दो लोग हरमनप्रीत सिंह और लवलीना बोरगोहेन, ये क्या है? ये दोनों लोग जो उद्घाटन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे उन्नीसवें एशियाई खेलों के समापन, इस उन्नीसवां एशियाई खेल का समापन कब हुआ? तो 8 अक्टूबर 2023 को इसका समापन हुआ, जिसमें भारत के ध्वजवाहक पी आर श्रीजेश थे। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं पी आर श्रीजेश को, ये क्या थे? तो ये समापन समारोह में क्या है कि भारत के ध्वजवाहक थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Asian Games 2022-2023 में भारत का पहला स्वर्ण पदक किसने जीता? ठीक, Asian Games 2022-23 में भारत का पहला स्वर्ण पदक किसने जीता? तो भारत का पहला स्वर्ण पदक किसके द्वारा जीता गया था? तो यह पुरुष शूटिंग टीम के द्वारा भारत का पहला जो गोल्ड मेडल है, स्वर्ण पदक है, वो जीता गया था किसमें? तो Asian Games 2022 या इसी को आप 2023 बोल सकते हैं। ठीक है, चलिए प्रतियोगिता में निशानेबाजी पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड मेडल जीता गया, जिसमें दिव्यांश सिंह पवार, रुद्राज पाटिल और ऐश्वर्य प्रताप सिंह, ये लोग क्या थे? जो निशानेबाजू निशानेबाजी की टीम थी, जो जो पुरुष जो पुरुष शूटिंग टीम थी उसमें दिव्यांश सिंह पंवार, रुद्राज पाटिल और ऐश्वर्य प्रताप सिंह थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे उन्नीसवें एशियाई खेलों में सर्वाधिक स्वर्ण पदक किस देश ने जीता है? उन्नीसवें एशियाई खेलों में सर्वाधिक स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो सर्वाधिक स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो चीन ने जीता है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। चीन के द्वारा सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक जीता गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बीसवें एशियाई गेम्स 2026 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? बीसवें एशियाई गेम्स 2026 का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? ठीक है, तो उन्नीसवां कहाँ पे हुआ था? तो चीन के हांगझोउ शहर में हुआ था। और जो बीसवां होगा, बीसवां कब होगा? तो बीसवां 2026 में होगा। ठीक है, एशियन गेम्स कितने साल के अंतराल पे खेले जाते हैं? तो चार साल के अंतराल पे खेले जाते हैं। और जो यह उन्नीसवां हुआ है यह कब होना था? यह 2022 में होना था। तो 2022 के हिसाब से चार साल बाद कब होगा? तो ये 2026 में होगा। लेकिन जो 2022 में होना था उन्नीसवां एशियन गेम्स, यह कोरोना की वजह से नहीं हो पाया और यह इसको 2023 में इसका आयोजन किया गया। तो बीसवां जो 2026 में होगा यह कहाँ पे होगा? तो यह कहाँ पे होगा? तो आइची नागोया यह जापान में होगा। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जानते हैं एशियाई खेल के बारे में। एशियाई खेल के बारे में तो चार चार वर्ष के अंतराल पर यह खेल खेला जाता है। जो फर्स्ट वाला हुआ था, जो फर्स्ट संस्करण हुआ था, यानी पहला एशियाई गेम्स कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। और कहाँ पे हुआ था? यह भारत में हुआ था। अठारहवां अठारहवां कब हुआ था? अठारहवां दो हज़ार अठारह में हुआ था। और ये कहाँ पे हुआ था? तो ये जकार्ता एंड पालेम्बंग यह इंडोनेशिया में हुआ था। अगर क्वेश्चन पूछे कि अठारहवां एशियन गेम्स एशियाई खेल कहाँ पे आयोजित किया गया था? तो यह इंडोनेशिया में आयोजित किया गया था। उन्नीसवां कहाँ पे हो रहा है? अभी हुआ है, तो उन्नीसवां यह कब होना था? 2022 में होना था, लेकिन हुआ कब? 2023 में। तो यह हुआ चाइना के हांगझोउ में। ठीक है, और बीसवां होगा 2026 में कहाँ पे? तो यह जापान में होगा। जापान में कहाँ पे? तो यह आइची नागोया में, आइची नागोया जापान में इसका जो बीसवां है यानी 2026 में इसका आयोजन किया जाएगा। चलिए आगे जानते हैं। आगे अठारह में यानी जो पिछला वाला एशियाई गेम्स हुआ था 2018 में, उसके बारे में जानते हैं। तो वे एशियाई गेम्स 2018 इंडोनेशिया के जकार्ता और पालेमबांग शहर में आयोजित हुआ था। कहाँ पे हुआ था? तो क्वेश्चन पूछता है कि अठारहवां एशियाई गेम्स 2018 कहाँ पे हुआ था? तो जकार्ता और पालेमबांग शहर में आयोजित हुआ था। भारत ने अठारहवें एशियाई खेल में कुल सत्तर पदक जीते थे, जिसमें से सोलह स्वर्ण, तेईस रजत और इकतीस कांस्य पदक जीते थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे जानते हैं जो अठारहवां एशियाई गेम्स में मेडल के हिसाब से कौन पहले पे था और कौन, तो पहले पे मेडल के हिसाब से कौन था? तो पहले पे इस अठारहवें एशियन गेम्स में भी पहले पे चीन था। चीन ने कुल एक चीन ने 132 गोल्ड मेडल जीते थे, बानवे सिल्वर और पैंसठ ब्रॉन्ज मेडल के साथ कुल दो सौ नवासी मेडल जीता था। दूसरे नंबर पे जापान था और तीसरे नंबर पे साउथ कोरिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे एशियन गेम्स की शुरुआत कब हुई थी? एशियन गेम्स की शुरुआत कब हुई थी? तो एशियन गेम्स की शुरुआत कब हुई थी? अभी हमने आपको बताया एशियन गेम्स की शुरुआत कब हुई थी, तो यह उन्नीस सौ इक्यावन में एशियन गेम्स की शुरुआत हुई थी और कहाँ पे? तो न्यू दिल्ली में पहला एशियाई गेम्स खेला गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जानेंगे कि उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम एशियाई खेल कहाँ आयोजित किए गए थे? तो नई दिल्ली भारत में इसका आयोजन किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में अब तक कितनी बार एशियाई खेलों का आयोजन हुआ है? भारत में अब तक कितनी बार एशियाई खेलों का आयोजन हुआ है? तो कितनी बार हुआ है भारत में? तो वो हुआ है सिर्फ दो बार। ठीक है, दो बार, दो बार क्या है कि भारत में एशियाई खेलों का आयोजन हुआ है। चलिए डिटेल से जानते हैं। तो भारत में अब तक दो बार एशियाई गेम्स, भारत ने अब तक दो बार एशियाई गेम्स की मेजबानी की है। पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन में और दूसरी बार उन्नीस सौ बयासी में। ठीक है, जो पहली बार जब एशियन गेम्स का मेजबानी भारत के द्वारा की गई थी तो उस टाइम उद्घाटनकर्ता हमारे राष्ट्रपति डॉक्टर राष्ट्रपति थे राजेंद्र प्रसाद जी। ठीक है, और जब दूसरी बार उन्नीस सौ बयासी में भारत के द्वारा इसकी मेजबानी की गई थी तो उस टाइम राष्ट्रपति थे जैल सिंह। ठीक है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे एशियन गेम्स 2022-23 में भारत ने किस खेल में पहली बार भाग लिया? एशियन गेम्स 2022-2023 में भारत ने किस खेल में पहली बार भाग लिया था? तो किस खेल में पहली बार भाग लिया है भारत ने? तो वो है क्रिकेट में। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। चलिए डिटेल में जानते हैं। तो चीन के ग्वांगझू शहर में 2010 में एशियन गेम्स में क्रिकेट को पहली बार शामिल किया गया था। अगर क्वेश्चन पूछे कि क्रिकेट को कब एशियन गेम्स में शामिल किया गया था तो कब किया गया था? तो 2010 में। कहाँ पे हुआ था वो? तो चीन के ग्वांगझू शहर में इसका आयोजन किया गया था। तो ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। तो फ्रेंड, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो, वीडियो अगर आपको परीक्षा के लिए हेल्पफुल हेल्पफुल लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही साथ इसको और भी लोगों तक शेयर करें और अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बार भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने एशियाई खेल 2022-2023 में कौन सा पदक जीता है? महिला टीम ने, जो महिला क्रिकेट टीम है, एशियाई खेल 2022-23 में यानी उन्नीसवां एशियाई खेल में कौन सा पदक जीता है? तो महिला टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो यह स्वर्ण पदक जीता है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे डिटेल में जानते हैं। भारत ने श्रीलंका टीम को 19 रन से हराकर स्वर्ण पदक जीता है। ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि एशियाई खेल उन्नीसवें एशियाई गेम्स में भारत ने, भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने किस देश को हराकर गोल्ड मेडल जीता है? तो किसको हराकर? तो श्रीलंका को हराकर। भारत की पुरुष टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो भारत की पुरुष टीम ने भी स्वर्ण पदक जीता है। बारिश में, बारिश से रद्द हुए मैच के बाद बेहतर वरीयता के कारण भारत को स्वर्ण पदक मिला है। ठीक है, चलिए आगे जानते हैं। उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किस कंपनी को नामित किया गया? ठीक है, उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किस कंपनी को नामित किया गया? तो किस कंपनी को नामित किया गया? तो यह अमूल को किया गया है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि Asian games 2022 2023, Asian games 2022 जिसका आयोजन 2023 में हुआ, आयोजित हुआ, तो भारत में भारत ने सबसे ज्यादा पदक किस खेल में जीते हैं? ठीक है, उन्नीसवें Asian games में भारत ने सबसे ज्यादा पदक किस खेल में जीते हैं? तो किस खेल में जीते हैं? तो सबसे ज्यादा एथलेटिक्स में जीता गया है भारत के द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे, भारत ने एथलेटिक्स में कुल उनतीस पदक जीते हैं। भारत ने कितने पदक जीते हैं एथलेटिक्स में? तो उनतीस पदक जीते हैं, जिसमें से छह स्वर्ण, चौदह रजत और नौ कांस्य पदक हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है Asian games 2022 जिसका आयोजन 2023 में हुआ, में भारत ने सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक किस खेल में जीते हैं? ठीक है, वो पीछे वाले क्वेश्चन में था कि सबसे ज्यादा पदक किस खेल में जीता गया है, और इसमें पूछ रहा है कि सबसे ज्यादा पदक स्वर्ण पदक किस खेल में जीता गया है। तो सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक किस खेल में जीता गया है? तो वो जीता गया है निशानेबाजी यानी शूटिंग में। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। चलिए जानते हैं। तो निशानेबाजी में भारत ने सात स्वर्ण पदक के साथ कुल बाईस पदक जीते हैं। ठीक है, निशानेबाजी यानी शूटिंग में भारत के भारत की तरफ से कितने स्वर्ण पदक जीते गए हैं? तो सात जीते गए हैं, और कुल मिला के यानी स्वर्ण पदक, रजत पदक और ब्रॉन्ज पदक कुल मिला के बाईस पदक जीते गए हैं। किसमें? शूटिंग में। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे Asian games 2022-2023 में भाला फेंक प्रतियोगिता में लगातार दो बार स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? ठीक है, भाला फेंक प्रतियोगिता में लगातार दो बार स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो कौन बने हैं? तो वो है Neeraj Chopra. Option number C सही होगा। ठीक है, नीरज चोपड़ा ये कहाँ है? भारत के हैं। इन्होंने लगातार क्या है कि एशिया गेम्स एशिया गेम्स में भाला फेंक प्रतियोगिता में लगातार दो बार स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो नीरज चोपड़ा बने हैं। ठीक है, चलिए आगे जानते हैं। नीरज चोपड़ा ने, नीरज चोपड़ा जो क्या है, नीरज चोपड़ा ने भाला नीरज चोपड़ा ने अट्ठासी दशमलव आठ आठ मीटर दूर भाला फेंक के यह यानी स्वर्ण पदक जीता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Asian games 2022-2023 में भारत ने किस खेल में 41 साल बाद स्वर्ण पदक जीता है? किस खेल में 41 साल बाद स्वर्ण पदक जीता है? तो किस खेल में जीता है? तो वह है घुड़सवारी में, हॉर्स राइडिंग में भारत ने 41 साल बाद स्वर्ण पदक जीता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे स्वर्ण पदक जीतने वाली घुड़सवारी टीम में सुदीप्ति हजेला, दिव्य कीर्ति सिंह और अनुष अग्रवाल और हृदय छेड़ा ये लोग शामिल थे किस घुड़सवारी टीम में। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे अठारहवें एशियाई खेलों में महिला की 50 मीटर फ्री पचास मीटर थ्री पोजीशन राइफल व्यक्तिगत स्पर्धा में किस खिलाड़ी ने विश्व रिकॉर्ड बनाकर स्वर्ण पदक जीता है? किस खिलाड़ी ने विश्व रिकॉर्ड बनाकर स्वर्ण पदक जीता है? तो वो है सिफ्त कौर समरा। सिफ्त सिफ्त कौर समरा ने क्या है कि उन्नीसवें एशियन खेल खेल में महिला की 50 मीटर थ्री पोजीशन राइफल व्यक्तिगत स्पर्धा में विश्व विश्व रिकॉर्ड बनाकर क्या है कि स्वर्ण पदक जीता है। चलिए जानते हैं। तो सिफ्त कौर समरा ने चार सौ उनहत्तर दशमलव छः का स्कोर किया, जो पिछले रिकॉर्ड से दो दशमलव छः अधिक है। ठीक है, पिछला रिकॉर्ड से इन्होंने दो दशमलव छः अंक अधिक प्राप्त करके विश्व रिकॉर्ड बनाया और स्वर्ण पदक जीता। सिफ्त कौर समरा एशियाई खेल 2023 में एकल स्पर्धा में भारत की, भारत को स्वर्ण पदक दिलाने वाली पहली एथलीट हैं। ठीक है, एकल स्पर्धा में भारत को स्वर्ण दिलाने वाली पहली एथलीट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे उन्नीसवें एशियाई Asian games 2022-2023 में किस भारतीय राज्य के तीन खिलाड़ियों को खिलाड़ियों पर चीन ने चीन ने एंट्री पर रोक लगा दी थी? तो किस राज्य की तीन खिलाड़ियां थीं जिनको चीन ने जो एशियाई गेम्स है उस, उसमें एंट्री करने से रोक लगा दी थी? तो कौन सा वो राज्य है? तो वो है Arunachal Pradesh. Option number D सही होगा। चलिए आगे जानते हैं। तो भारत के तीन भारत के तीन बुश खिलाड़ियों न्योमान वांगसू, ओलिन ओलिल तेंगा और मेपुंग लांगू लाम्बू मेपुंग लामगू को चीन ने एशियाई खेलों में एंट्री देने से वंचित कर दिया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे Asian Games 2022-2023 में भारत में भाला फेंक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला एथलीट कौन बनी? ठीक है, तो इसको भी आप लोग स्टार लगा लीजिएगा। ये क्वेश्चन भी परीक्षा में के लिए अति महत्वपूर्ण है, पूछने ये पूछा जा सकता है।
तो क्या है कि इसमें भाला फेंक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला एथलीट कौन बनी? तो वो बनी है Anju Rani ji. Option number C सही होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला, एशियाई खेलों का आयोजन कितने वर्षों बाद किया जाता है? एशियाई खेलों का आयोजन कितने वर्षों बाद किया जाता है? तो कितने वर्षों बाद किया जाता है? तो चार साल बाद किया जाता है एशियाई खेलों का आयोजन। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है, एशियाई खेलों का आयोजन किस संस्थान द्वारा किया जाता है? एशियाई खेलों का आयोजन किस संस्थान द्वारा किया जाता है? तो किस संस्थान द्वारा किया जाता है? तो एशियाई ओलंपिक परिषद के द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे एशियाई ओलंपिक परिषद यानी ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया के बारे में जानते हैं। तो इसकी स्थापना 16 नवंबर उन्नीस सौ बयासी में कहाँ हुआ था? नई दिल्ली में इसकी स्थापना हुई थी। कब हुई थी? तो 16 नवंबर उन्नीस सौ बयासी। इसको भी आप लोग याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है कि एशियाई ओलंपिक परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो 16 नवंबर उन्नीस सौ बयासी। कहाँ पे हुई थी? तो नई दिल्ली में। मुख्यालय की बात करें तो मुख्यालय कुवैत सिटी, कुवैत में है। मुख्यालय इसका कहाँ पे है? तो कुवैत सिटी, कुवैत में इसका मुख्यालय है। इसके सदस्य देश कितने हैं? तो 45 रा, राष्ट्रीय ओलंपिक समितियां हैं इसकी। और अध्यक्ष, अध्यक्ष के बारे में आप लोग ध्यान रखिएगा, परीक्षा में जरूर पूछ सकता है। शेख तलाल फहद अल सबा, ये क्या है? यह शेख तलाल फहद अल सबाद ये क्या है? यह एशियाई ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे एशियन गेम्स का जनक किसे कहा जाता है? एशियन गेम्स का जनक किसे कहा जाता है? तो एशियन गेम्स का जनक किसे कहा जाता है? कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो एशियन गेम्स का जनक गुरुदत्त सोधी जी को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ठीक है, एशियन गेम्स का जनक गुरुदत्त सोधी जी को कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे गुरुदत्त सोधी द्वारा भारत में एशियाई गेम्स की शुरुआत की गई थी। किसके द्वारा? तो गुरुदत्त सोधी के द्वारा भारत में एशियन गेम्स की शुरुआत की गई थी। एशियन गेम्स के नामकरण के लिए किसे जाना जाता है? तो जवाहरलाल नेहरू जी को, जो हमारे क्या थे, पूर्व प्रधानमंत्री थे, इन्होंने इन्हों इनको एशियन गेम्स के नामकरण के रूप में जाना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जानेंगे कि उन्नीसवें एशियन गेम्स में भारत ने किस खेल में कितने पदक जीते हैं। किसमें? उन्नीसवें एशियन गेम्स में भारत ने कितने, किस खेल में कितने पदक जीते हैं, इसके बारे में हम जानते हैं। तो शूटिंग में, शूटिंग में भारत ने 22 पदक जीते हैं, जिसमें से सात गोल्ड, जिसमें से सात गोल्ड, नौ सिल्वर और छह ब्रॉन्ज मेडल हैं। ठीक है, सात स्वर्ण पदक में स्वर्ण, दो स्वर्ण पदक व्यक्तिगत स्पर्धा में और पांच स्वर्ण पदक टीम स्पर्धा में जीता गया है। ठीक है, शूटिंग में जिसमें सात स्वर्ण पदक जीते गए हैं, इसमें से दो स्वर्ण पदक है व्यक्तिगत स्पर्धा में और पांच स्वर्ण पदक टीम स्पर्धा में जीता गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे सिफ्त कौर समरा, जिन्होंने 50 मीटर थ्री पोजीशन राइफल में इन, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। पलक गुलिया 10 मीटर थ्री पोज थ्री पोजीशन राइफल में स्वर्ण पदक जीता है। ईशा सिंह तोमर और ऐश्वर्य प्रताप सिंह ने अलग अलग टीम स्पर्धा में चार चार पदक जीते हैं। ठीक है, ईशा सिंह तोमर ने एक गोल्ड तीन सिल्वर जीता है और ऐश्वर्य प्रताप सिंह ने दो गोल्ड एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज जीता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे एथलेटिक्स एथलेटिक्स में उनतीस पदक जीते गए हैं, जिसमें से छह गोल्ड चौदह सिल्वर और नौ ब्रॉन्ज मेडल जीते गए हैं। तो सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक किस खेल में जीते गए हैं? तो सॉरी, सबसे ज़्यादा पदक किस खेल में जीते गए हैं? तो एथलेटिक्स में कितने जीते गए हैं? तो उनतीस जीते गए हैं। अवनीश मुकुंद सामले के द्वारा इसमें क्या है कि 300 मीटर स्टीपल चेज में स्वर्ण पदक जीता गया है और पाँच तीन हज़ार मीटर स्टीपल चेज में स्वर्ण पदक जीता गया है और पाँच हज़ार मीटर में रजत पदक जीता गया है। चलिए आगे जानते हैं। आगे तजिंदर पाल सिंह तूर, जिन ये क्या है, शॉटपुट के खिलाड़ी हैं, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। नीरज चोपड़ा ये जेवलियन थ्रो है, इन्होंने भी स्वर्ण पदक जीता है। अन्नू रानी ये भी जेवलियन थ्रो है, ये ये क्या है, अन्नू रानी ये पहली जेवलियन थ्रो हैं जिन्होंने, पहली महिला जेवलियन थ्रो हैं जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। और पारुल चौधरी ये पाँच हजार मीटर रेस में इन्होंने भी स्वर्ण पदक जीता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे तीरंदाजी में जानते हैं तो तीरंदाजी में कुल नौ पदक जीते गए हैं, जिसमें से पांच गोल्ड, दो सिल्वर और दो ब्रॉन्ज मेडल जीते गए हैं। ओजस प्रवीण देवताले यह व्यक्तिगत में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। ज्योति सुरेखा बेनम इन्होंने भी व्यक्तिगत रूप में स्वर्ण पदक जीता है और ओजस प्रवीण और ज्योति सुरेखा वेनम मिश्रित टीम में स्वर्ण पदक इनके द्वारा जीता गया है। चलिए आगे जानते हैं। आगे अदिति स्वामी, ज्योति सुरेखा वेनम और परमीत कौर यह महिला टीम है जिन्होंने भी स्वर्ण पदक जीता है। प्रथमेश समाधान, अभिषेक वर्मा और ओजस प्रवीण यह पुरुष टीम है, इन, इस पुरुष इस पुरुष टीम ने भी स्वर्ण पदक जीता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे स्क्वैश में भारत के द्वारा पांच पदक जीते गए हैं, जिसमें से दो गोल्ड, एक सिल्वर और दो ब्रॉन्ज मेडल हैं। ठीक है, दीपिका पल पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू ये क्या है, स्क्वैश स्क्वैश मिक्स टीम के खिलाड़ी हैं ये लोग। इन्होंने क्या जीता है तो इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बैडमिंटन में बैडमिंटन में तीन पदक जीते गए हैं, जिसमें से एक गोल्ड, एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल। सात्विक साईराज सात्विक साईराज रंकी रेड्डी चिराग शेट्टी, सात्विक साईराज रंकी रेड्डी चिराग शेट्टी यह पुरुष युगल स्पर्धा में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे टेनिस में दो पदक जीते गए हैं, जिसमें से एक गोल्ड और एक सिल्वर। रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले इन्होंने मिश्रित युगल में स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, किसमें तो टेनिस में। आगे बढ़ते हैं।
आगे कबड्डी में दो पदक जीते गए हैं। कबड्डी में कितने? दो पदक जीते गए हैं। महिला टीम ने भी, यानी कबड्डी की महिला टीम ने भी स्वर्ण पदक जीता है और पुरुष टीम ने भी स्वर्ण पदक जीता है, इसको भी ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे हॉकी में जानते हैं तो हॉकी में पुरुष हॉकी टीम ने स्वर्ण पदक जीता है। पुरुष हॉकी टीम ने जो एशियन गेम्स हुआ है 2022 2023 का, उसमें स्वर्ण पदक जीता है और महिला टीम ने कांस्य पदक जीता है। महिला टीम ने कांस्य पदक जीता है, इसको भी ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे कुश्ती में कुल छह पदक जीते गए हैं, जिसमें से एक सिल्वर और पांच ब्रॉन्ज मेडल है। दीपक पुनिया ने छियासी केजी वर्ग में रजत पदक जीता है। ठीक है, किसने? तो दीपक पुनिया ने। आगे बढ़ते हैं आगे, तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आप तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। तो फ्रेंड ये है हमारा Telegram Channel, और अगर आप इस क्लास की पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। आप Study Team नाम से सर्च कर सकते हैं, या ये क्यूआर कोड है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके इसको स्कैन करके आप डायरेक्ट हमारे Telegram Channel पे जा सकते हैं। तो इसका पीडीएफ आपको वहीं मिलेगा। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ इसे और भी लोगों तक शेयर करें और कमेंट बॉक्स में आप अपना फीडबैक ज़रूर दें।